हेलो, नमस्कार सभी को। साथियों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हरियाणा CET के पेपर को लेकर NTA सक्रिय हो चुका है। NTA ने hssc के पास अगले दो दिन के अंदर एग्जाम सेंटर की जानकारी मांगी है कि कहां-कहां पर हमें पेपर कराना चाहिए। आप बिल्कुल फॉर्मेट में वही जानकारी हमें प्रदान करें भाई। उम्मीद है कि इसके बाद वही hssc और NTA साथ मिलके काम करेंगे, क्योंकि एक टाइम ऐसा आ गया था जहां पर चेयरमैन साहब कह रहे थे कि NTA के अधिकारी तो हमारा फ़ोन ही नहीं, नहीं उठाते हैं, लेकिन अब NTA और hssc दोनों मिलकर काम कर रहे हैं। hssc जानकारी दे रहा है, उसी के हिसाब से NTA उसके ऊपर भाई काम करेगा भाई। ठीक है भाई, पूरी खबर क्या है बता देते हैं भाई। देखिए भाई, NTA ने फॉर्मेट में मांगी एग्जाम सेंटरों की जानकारी, आयोग के सदस्य जिलों में पहुंचे, दो दिन में भेजेंगे डिटेल भाई। क्या है भाई, नवंबर में होने वाले कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए NTA ने फॉर्मेट में जानकारी मांगी है। फॉर्मेट में जानकारी भेजने के लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की टीमें विभिन्न जिलों के अंदर पहुंच गई है और यह जानकारी उनको 1200 सेंटरों को लेकर दी जाएगी। यानी कि भाई हरियाणा के अंदर 1200 सेंटर बनाए जाएंगे और 5 और 6 नवंबर को भाई आपका पेपर होगा भाई। इसमें मुख्य रूप से नज़दीक का रेलवे स्टेशन, अस्पताल, पुलिस थाना आदि की भी जानकारी मांगी गई है। जैसे कि भाई नकल करने वाले अगर पकड़े जाते हैं तो पुलिस की भी ज़रूरत होगी। किसी का भाई अगर मतलब स्वास्थ्य खराब हो जाता है तो पास में हॉस्पिटल की भी जानकारी होनी चाहिए अधिकारियों के पास है। तो ये सब चीज़ें वहाँ पर मांगी गई हैं। इसके साथ में हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि टेस्ट को लेकर तैयारियां तेजी से चल रही हैं। चेयरमैन साहब का बयान तो भाई बहुत लंबे समय से है, तेज चल रही हैं, तेज चल रही हैं, लेकिन अब की बार भाई थोड़ी सी हलचल ज़्यादा है, इसलिए भाई मान लेते हैं कि नवंबर के 5 या 6 नवंबर को भाई आपका पेपर होगा भाई। यह परीक्षा करीब 1200 सेंटरों पर होगी। इनमें से 35 सेंटर चंडीगढ़ के भी हो सकते हैं, यानी कि चंडीगढ़ में भाई 35 सेंटर बनाए गए हैं और परीक्षा को लेकर सभी जिलों में आयोग की टीमें गई हुई हैं जो संबंधित जानकारी जुटा रही हैं। यह जानकारी 2 से 3 दिनों में NTA को भेजी जाएगी ताकि परीक्षा को लेकर तैयारी हो सके भाई। ये आपकी भाई कंप्लीट खबर थी। चेयरमैन साहब की बात हो चाहे मुख्यमंत्री की बात हो, कहीं ना कहीं भाई ये डर लगा रहता है स्टूडेंट को, कहीं ना कहीं बात ये झूठ बोल रहे हैं भाई, क्योंकि एक झूठ का माहौल पेपर को लेकर इन्होंने बनाया है। देखिए हरियाणा सरकार क्या करती है, कुछ भी चीज़ हो उसको सबसे पहले आगे आके कहती है कि हरियाणा पहला राज्य बन गया है इसको लागू करने वाला। सीईटी में भी यही ऐसा ही था कि सीईटी को लागू करने वाला हरियाणा पहला राज्य बन गया है, अग्निवीरों के लिए नौकरी देने वाला हरियाणा पहला राज्य बन गया है। यानी कि कागज कार्रवाई में सबसे आगे रहता है और जब पेपर कराने की बात आती है उसके अंदर पीछे रहता है। इक्कीस में पेपर होना था, बाईस का लास्ट आ चुका है पेपर के अंदर को लेकर भाई। अब नवंबर में पेपर है, दो साल आपके बीत चुके हैं। यूपी के अंदर भाई एक सीईटी हो चुका है, दूसरा सीईटी उम्मीद है कि इनसे पहले ही हो जाएगा भाई हरियाणा वालों से, ठीक है। तो ये आपकी भाई जानकारी थी पूरी, उम्मीद है कि जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि भविष्य में आने वाली जितनी भी जानकारियां हैं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे भाई। धन्यवाद।